हेलो दोस्तों, आज हम ऐसे छह सीक्रेट ट्रिक्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनको अपनाकर आप आसानी से अपना belly fat कम कर सकते हैं। दोस्तों, आज के समय में हर कोई अपने बढ़े हुए belly fat से काफ़ी परेशान रहता है, क्योंकि belly fat के बढ़ने से ना सिर्फ़ आपके कपड़े पहनने में टाइट लगते हैं, बल्कि इससे आपको काफ़ी सारी समस्याएँ भी हो सकती है, जैसे कि दिल और सांस से जुड़ी समस्याएँ। इसलिए आपको अपना belly fat कम करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, देखा जाता है कि अक्सर belly fat आसानी से कम नहीं होता है। ऐसे में आपको एक्सरसाइज के अलावा कुछ ऐसी चीज़ें भी अपनानी पड़ती है जिनको अपनाकर आप जल्दी से अपना belly fat कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अपना belly fat कम करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएँगे जिनको एक्सरसाइज के साथ अपनाने से आप जल्दी से अपना belly fat कम कर पाएँगे। तो चलिए देखते हैं कि वो सीक्रेट ट्रिक कौन कौन सी है और आपको उन्हें कैसे अपनाना है। नंबर वन, खाने में junk food और मीठी चीज़ें कम खाएँ। जी हाँ दोस्तों, स्वस्थ रहने के लिए ज़रूरी है कि आप बाहर का खाना बिल्कुल ना खाएँ। जो भी खाएँ वो घर पर अपने आप बनाकर खाएँ। इसके अलावा खाने में चीनी की मात्रा भी ज़्यादा ना लें। कोशिश करें कि चाय या कॉफ़ी बिना चीनी के लिए और खाने के बाद या रात के समय भी मीठा ना खाएँ। मीठी चीज़ें खाने से जल्दी वज़न बढ़ता है और ये आपके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा नहीं है। ज़्यादा मीठा लेने से डायबिटीज़ और दिल से जुड़ी बीमारियाँ होने का खतरा भी रहता है, इसलिए मीठी चीज़ों से दूर रहिए। इसके अलावा कोशिश करें कि आप कोल्ड ड्रिंक या पैक्ड जूस भी ना लें, क्योंकि इसमें भी चीनी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। इसके बजाय नींबू पानी या नारियल पानी लें। नंबर टू, अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन की चीज़ें लें। दोस्तों, आपको अपने खाने में इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप ज़्यादा प्रोटीन वाला खाना खाएँ, जैसे कि फिश, चिकन, अंडे, पनीर, सोयाबीन, स्प्राउट्स, चाट, इन सब चीज़ों को आप अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। इन चीज़ों से आपके शरीर में मसल्स बनते हैं और फैट कम होता है। साथ ही इनमें आपका पेट भी देर तक भरा रहता है। इसलिए प्रोटीन की चीज़ें आप अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करें। इसके अलावा आप फैट वाली चीज़ें भी खाने में कम लें, जैसे कि मिल्क फुल क्रीम ना लेके टोन्ड मिल्क का इस्तेमाल करें। इसके अलावा पनीर भी आप लो फैट वाला या फिर टोफू इस्तेमाल करें। टोफू सोयाबीन मिल्क से बना हुआ पनीर होता है जिसमें फैट कम होता है, इसलिए अपनी डाइट में इन सब चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें ताकि आपके शरीर में फैट ना बढ़े। नंबर तीन, खाने में नमक की मात्रा कम ले। जी हाँ दोस्तों, कोशिश करें कि आप अपने खाने में सोडियम की मात्रा कम लें। सोडियम हमें नमक से मिलता है, इसलिए आपको अपने खाने में नमक कम लेना है, क्योंकि ज़्यादा नमक लेने से आपको बीपी, कोलेस्ट्रॉल और दिल से जुड़ी बीमारियाँ हो सकती है। इसके अलावा ये आपके शरीर में वाटर रिटेंशन भी करता है, जिससे शरीर में सूजन होने लगती है और फिर वजन भी बढ़ता है। इसलिए कोशिश करें कि नमक हमेशा कम ले। और अगर आप दाल या कुछ तरी वाली सब्जी बना रहे हैं तो उसमें पहले कम ही नमक डालें, क्योंकि अक्सर पानी सूख जाने के बाद ऐसी सब्जी या दाल में नमक ज़्यादा हो जाता है। इसलिए हमेशा खाना बनाते समय इस बात का ध्यान रखें और खाना बनाने के बाद भी पहले देख लें कि नमक ठीक है या नहीं, उसके बाद ही खाना खाएँ। और ध्यान रखें कि खाने या सैलेड या फिर कच्चे फल या सब्जी खाते समय उनके ऊपर नमक बिल्कुल भी ना डालें।
बल्कि इन सभी चीज़ों को बिना नमक के ही खाने की कोशिश करें। नंबर चार, एक बार में ही ज़्यादा खाना ना खाएँ, बल्कि थोड़ा थोड़ा करके खाएँ। जी हाँ दोस्तों, वज़न घटाने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो भी खाएँ उसकी मात्रा का हमेशा ध्यान रखें और कम मात्रा में ही खाएँ। ये आपको खाना लेते समय ध्यान रखना है। इसके अलावा आप छोटे बर्तनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आप पहले से कम खा लें, क्योंकि वज़न बढ़ने का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि अक्सर लोग ज़्यादा खाना खा लेते हैं। खाने में कटौती करने से ना सिर्फ़ आप सेहतमंद रहेंगे, बल्कि आपका वज़न भी कम होगा। हो सकता है आपको शुरू शुरू में ये करने में मुश्किल लगे, क्योंकि अपनी पसंद की चीज़ों को कम खाना मुश्किल हो सकता है, लेकिन धीरे धीरे आपको ये करने में आसान लगेगा। इसके साथ ही आप जितनी कैलोरीज ले रहे हैं उन सब का भी ध्यान रखें। पूरे दिन में आपको कितनी कैलोरीज लेनी है इसे पहले से ही सोच ले और फिर दिन भर में उतनी ही कैलोरीज ले। अपनी प्लेट में थोड़ी ही मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स ले और प्रोटीन और फाइबर ज़्यादा मात्रा में ले। इसके अलावा कुछ लोग वज़न कम करने के लिए खाना छोड़ देते हैं या नाश्ता नहीं करते हैं, लेकिन इससे वज़न कम नहीं होता, बल्कि हमारे शरीर को ही नुकसान होता है। इसलिए ऐसा बिल्कुल ना करें, कुछ ना कुछ खाना ज़रूर खाएँ और कोशिश करें कि आप हर दो से तीन घंटे में कुछ ना कुछ ज़रूर खाएँ। इन सब चीज़ों को ध्यान रखने से आप आसानी से वज़न कम कर पाएँगे। नंबर पाँच, अच्छे से नींद ले। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि नींद से वज़न कम करने का क्या मतलब है, तो हम आपको बता दें कि फिट और हेल्दी रहने के लिए रोज़ाना रात में अच्छी नींद लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो लोग रात को अच्छी नींद नहीं लेते वो सुबह उठकर भी फ्रेश महसूस नहीं करते हैं और ना ही पूरा दिन उनका दिमाग एक्टिव रहता है। इसके अलावा वो अक्सर थका हुआ महसूस करते हैं, जिस वजह से वो अपने दिन भर के कामों को भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। एक स्टडी में ये बात पता चली है, जो लोग अच्छी नींद नहीं लेते हैं वो अक्सर ज़्यादा खाना भी खाते हैं, जिससे उनका वज़न बढ़ जाता है। इसलिए कोशिश करें कि रोज़ाना आप कम से कम आठ घंटे की नींद ज़रूर लें और उसके बाद रात को समय से सोएँ और सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें, ताकि आप अपने शरीर को फिट और हेल्दी रख पाए। हो सकता है कि शुरू में ऐसा करना आपके लिए मुश्किल हो, लेकिन अगर आप रोज़ाना कोशिश करेंगे तो आप धीरे-धीरे ऐसा कर पाएँगे और अपना एक अच्छा रूटीन ज़रूर बना पाएँगे, जिससे आपका वज़न भी कम होगा। नंबर छः, स्ट्रेस ना लें। दोस्तों, ये भी अक्सर देखा जाता है कि ज़्यादा स्ट्रेस लेने की वजह से लोग अपना वज़न कम कर नहीं पाते हैं, क्योंकि स्ट्रेस लेने से हमारे शरीर में ऐसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं जिससे हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म रेट स्लो हो जाता है और ऐसा होने से फैट बर्न नहीं हो पाता है और जिस वजह से वज़न भी कम नहीं होता है। इसलिए इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, बल्कि टेंशन फ्री रहना है। और अगर आपको किसी बात का स्ट्रेस होता है तो उसे अपने दिमाग से वहीं से हटाने की कोशिश करें और अलग-अलग चीज़ों में अपना दिमाग लगाएँ, जिससे आप अपने स्ट्रेस को कम कर सके।
इसके लिए आप चाहे तो अपना कुछ समय अलग से एंटरटेनमेंट के लिए रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा समय ऐसे कामों में लगा सकते हैं जो आपको करना पसंद हो। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे सीक्रेट टिप्स जिसको अपनाकर आप आसानी से अपना belly fat कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी ट्रिक्स को ज़रूर अपनाएँगे और साथ ही हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और आप ऐसे ही और भी एंटरटेनिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Weight Loss Guide को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।